नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा। Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। जाति सर्वे रिपोर्ट जारी होते ही Supreme Court पहुंचा मामला। न्यूज क्लिक से जुड़े 30 ठिकानों पर दिल्ली पुलिस ने की छापेमारी। गया में रिजॉर्ट से बाहर नहीं निकलेंगे पंडित धीरेन्द्र शास्त्री, अंदर ही होगा तर्पण। e-Shiksha Kosh पोर्टल से गायब शिक्षकों को ढूंढ रहा विभाग। भारत ने एशियन गेम्स 2023 के सेमीफाइनल में की धांसू एंट्री। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। जाति सर्वे रिपोर्ट जारी होते ही Supreme Court पहुंचा मामला। एक तरफ जहां बीते दिन बिहार में हुई जाति गणना की सर्वे रिपोर्ट जारी की गई है, तो वहीं अब यह मामला Supreme Court पहुंच चुका है। दरअसल Supreme Court में इसके विरोध एक याचिका दायर कर दी गई है। ऐसे में अब इस मामले पर सुनवाई 6 अक्टूबर को की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले पर सुनवाई आज यानी कि 3 अक्टूबर को ही की जानी थी, लेकिन याचिकाकर्ता की ओर से बताया गया कि जाति सर्वे का रिपोर्ट जारी कर दिया गया है। ऐसे में अब 6 अक्टूबर को इस पर सुनवाई होगी। मालूम हो कि यह मामला कोर्ट में पहले से लंबित था। उस दौरान कोर्ट की ओर से सर्वे की रिपोर्ट जारी करने पर रोक नहीं लगाई गई थी। कोर्ट का कहना था कि विस्तृत सुनवाई के बाद रोक का आदेश दिया जाएगा। CM Nitish Kumar ने बिहार पुलिस मुख्यालय में मारा रेड। इन दिनों बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार अचानक विभिन्न विभागों में पहुंचकर औचक निरीक्षण कर रहे हैं। इसी कड़ी में आज वे बिना किसी पूर्व सूचना के बिहार पुलिस मुख्यालय पहुंच गए, जिससे कि वहां अफरा तफरी का माहौल बन गया। बता दें कि इस दौरान सीएम नीतीश के द्वारा पुलिस मुख्यालय का औचक निरीक्षण किया गया। वहीं जैसे ही मुख्यमंत्री के आने की सूचना पुलिस मुख्यालय के अधिकारियों को मिली तो वो भागते भागते हुए अपने कार्यालय पहुंचे। मालूम हो कि अपने इस औचक निरीक्षण को लेकर मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा अपने अधिकारियों को भी जानकारी नहीं दी जाती। वे अचानक से किसी भी विभाग के सचिवालय की तरफ पहुंच जाते हैं। बिहार STET 2023 परीक्षा का रिजल्ट जारी। अगर आप भी उन अभ्यर्थियों में से हैं जिन्होंने September में आयोजित STET 2023 परीक्षा में भाग लिया था, तो यह खबर आपके लिए है। बता दें कि आज यानी कि 3 अक्टूबर को बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के द्वारा STET 2023 परीक्षा का रिजल्ट जारी कर दिया गया है। इसकी घोषणा बिहार विद्यालय परीक्षा समिति के अध्यक्ष आनंद किशोर के द्वारा की गई है। ऐसे में जो भी अभ्यर्थी इस परीक्षा में शामिल हुए थे वो अपना रिजल्ट बिहार बोर्ड की आधिकारिक वेबसाइट B S E B S T E T dot com पर जाकर अपना रोल नंबर और अपने जन्मतिथि की मदद से देख सकते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस परीक्षा का आयोजन 4 से 15 September के बीच आयोजित किया गया था। पटना और राजगीर के बीच स्पेशल ट्रेन को रविशंकर प्रसाद ने दिखाई हरी झंडी। आज यानी कि 3 अक्टूबर से पटना और राजगीर के बीच स्पेशल ट्रेन के परिचालन की शुरुआत कर दी गई है। बता दें कि इस स्पेशल ट्रेन का शुभारंभ सांसद रविशंकर प्रसाद के द्वारा हरी झंडी दिखाकर किया गया है। इसको लेकर पटना जंक्शन के प्लेटफॉर्म नंबर 10 पर एक कार्यक्रम का भी आयोजन किया गया था, जिसमें विधायक संजीव चौरसिया, दानापुर डीआरएम जयंत कुमार चौधरी समेत रेलवे के तमाम अधिकारी मौजूद रहे। मालूम हो कि अब गाड़ी संख्या शून्य तीन दो पाँच शून्य पटना राजगीर स्पेशल ट्रेन आज से प्रतिदिन अगले आदेश तक पटना से सुबह 9:20 बजे खुलेगी और दोपहर 12:20 बजे राजगीर पहुंचेगी।
वहीं वापसी में गाड़ी संख्या शून्य तीन दो चार नौ राजगीर पटना स्पेशल ट्रेन आज से अगले आदेश तक प्रतिदिन राजगीर से दोपहर तीन दस बजे खुलेगी और पटना जंक्शन शाम छह बीस बजे पहुंचेगी। इस बारे में मुख्य जनसंपर्क अधिकारी के द्वारा बताया गया है कि स्पेशल ट्रेन में द्वितीय वातानुकूलित श्रेणी का एक कोच, तृतीय वातानुकूलित श्रेणी का तीन कोच, शयनयान श्रेणी के सात कोच और साधारण श्रेणी के सात कोच होंगे, जिससे यात्रियों की सुविधा को ध्यान में रखकर शुरू किया गया है। राजनीति में जाने पर आईपीएस Vikas Vaibhav का बयान। अक्सर आईपीएस Vikas Vaibhav की राजनीति में जाने की खबरें उठती रहती हैं, लेकिन अब इन अफवाहों पर विराम लग गया है। दरअसल Vikas Vaibhav के द्वारा राजनीति में जाने को लेकर बयान दे दिया गया है। उन्होंने कहा कि जो सामाजिक परिवर्तन का मैं प्रयास कर रहा हूं वह राजनीति से कभी संभव नहीं है। उन्होंने कहा कि जब तक हर जन को हम नहीं जगाते हैं, राजनीति अच्छा माध्यम है, अच्छे लोगों आने चाहिए, लेकिन मेरा विचार ऐसा भी नहीं है। मैं अभी बस इस प्रयास में लगा हूं कि हर व्यक्ति संगठित होकर समाज को कुछ दे और सामाजिक परिवर्तन हो। इसके साथ ही उन्होंने जातिवाद को लेकर कहा कि जातियां तो पहले भी थी, लेकिन अभी की तरह जातिवाद नहीं था जो व्यक्ति को व्यक्ति से तोड़े। उन्होंने कहा कि हमारी सोच को बदलना होगा, जो आंकड़ा है और जो चीजें सरकार करने का प्रयास कर रही है तो निश्चित ही बड़ा उद्देश्य होगा। मुंगेर की बेटी सृजा सेन गुप्ता बनी मिस इंडिया। बिहार के मुंगेर जिला मुख्यालय स्थित बड़ी बाजार निवासी 19 वर्षीय बेटी सृजा सेन गुप्ता के द्वारा 23 सितंबर को जयपुर में आयोजित हुई फॉरएवर मिस इंडिया का खिताब अपने नाम कर लिया गया है। ऐसे में उनकी इस उपलब्धि पर बधाई देने वालों का तांता लगा हुआ है। बता दें कि मुंगेर भाजपा विधायक प्रणव कुमार सहित अन्य भाजपा नेता के द्वारा सृजा सेन गुप्ता को बुके और गिफ्ट देकर स्वागत किया गया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जयपुर में आयोजित इस कार्यक्रम में सभी राज्यों से लगभग 200 युवतियों के द्वारा भाग लिया गया था, जिसमें बिहार से लगभग 25 प्रतिभागी शामिल हुए थे। उसमें से मिस इंडिया बिहार की घोषणा सृजा सेन गुप्ता के नाम से की गई। सृजा सेन गुप्ता बताती हैं कि वह आगे मिस इंडिया इंटरनेशनल बनने का सपना रखती हैं और साथ ही लैक्मे फोटो शूट का भी सपना रखती हैं। गया में रिजॉर्ट से बाहर नहीं निकलेंगे पंडित धीरेन्द्र शास्त्री, अंदर ही होगा तर्पण। बागेश्वर धाम के बाबा पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री अपने तीन दिवसीय दौरे को लेकर बिहार के गया पहुंच चुके हैं। बता दें कि इस दौरान वे रिजॉर्ट से बाहर नहीं निकलेंगे, यानी कि होटल में ही वे तर्पण करवाएंगे और होटल के अंदर ही भक्तों से मिलेंगे और पूजा अर्चना कराएंगे। इसके अलावा वे विष्णुपद मंदिर में श्री हरि विष्णु चरण का दर्शन भी नहीं करेंगे। बता दें कि पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री सिर्फ चार अक्टूबर को ही अपने होटल से बाहर निकलेंगे और वह भी गया से रवाना होने के लिए। इतना ही नहीं, मीडिया को भी उनके कार्यक्रम से दूर रखा गया है। मालूम हो कि सोमवार शाम बागेश्वर धाम के पीठाधीश गया पहुंचे। उनके बीच साथ बीजेपी सांसद मनोज तिवारी भी दिखे। रात नौ बजे से लेकर ग्यारह बजे तक संबोधि रिजॉर्ट में ही पंडित शास्त्री ने अपने भक्तों को भागवत कथा सुनाई। मंगलवार सुबह रिजॉर्ट के अंदर ही वे भक्तों की पूजा अर्चना और तर्पण करवाएं।
e-Shiksha Kosh पोर्टल से गायब शिक्षकों को ढूंढ रहा विभाग। अपर राज्य परियोजना पदाधिकारी के द्वारा राज्य के सभी जिलों के अधिकारियों से उन शिक्षकों को लेकर जवाब मांगा गया है जो e-Shiksha Kosh पोर्टल से गायब है। दरअसल राज्य में सतहत्तर हजार आठ सौ तिरपन स्कूल है, मगर e-Shiksha Kosh पोर्टल पर केवल पचपन हजार तीन सौ संतानवे स्कूलों के शिक्षकों के नाम ही मिले हैं। ऐसे में विभाग की ओर से इस बड़ी संख्या में अंतर पर जवाब मांगा गया है। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पोर्टल पर मौजूद स्कूलों के नाम के अनुसार ही उन्हें सरकारी योजनाओं का लाभ दिया जाएगा। ऐसे में जिन स्कूलों का नाम इस पोर्टल पर उपलब्ध नहीं होगा उन्हें सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं मिल सकेगा। वहीं इसके अलावा इस पोर्टल पर जिन स्कूलों का नाम अपडेट रहेगा उन स्कूलों के बच्चों की रोजाना उपस्थिति से लेकर शिक्षकों की भी उपस्थिति की निगरानी की जा सकेगी। बीते 24 घंटे में मिले डेंगू के एक सौ इक्यावन नए मामले। बिहार में डेंगू के मामलों में लगातार बढ़ोतरी होती जा रही है। बता दें कि पिछले 24 घंटे में राज्य में डेंगू के कुल एक सौ इक्यावन नए मामले सामने आए हैं, जिसमें से बिहार की राजधानी पटना से अकेले 30 मामले शामिल है। इसके अलावा मुंगेर से भी डेंगू के 30 मरीज मिले हैं और भागलपुर में 28 मरीज मिले हैं। वहीं इसके अलावा सारण, मुजफ्फरपुर, पश्चिमी चंपारण, पूर्वी चंपारण, मुंगेर, वैशाली में भी डेंगू के मामले सामने आए हैं। बता दें कि अब तक इस साल में प्रदेश में डेंगू के कुल छह हजार आठ सौ छियासी मामले सामने आ चुके हैं, जिसमें September से प्रदेश में छह हजार छह सौ ग्यारह डेंगू के मामले मिले हैं। उसमें बिहार की राजधानी पटना में ही केवल दो हजार अठहत्तर मरीज हैं। ऐसे में डेंगू के बढ़ते मामलों को लेकर स्वास्थ्य विभाग भी पूरी तरह से अलर्ट मोड में है। न्यूज क्लिक से जुड़े 30 ठिकानों पर दिल्ली पुलिस ने की छापेमारी। मनोज झा ने कहा ये दिल्ली पुलिस के स्पेशल सेल के द्वारा चीन से फंडिंग लेकर भारत विरोधी एजेंडा चलाने के आरोप में न्यूज क्लिक वेबसाइट से जुड़े पत्रकारों के दिल्ली एनसीआर में स्थित परिसरों में 30 से अधिक ठिकानों पर छापेमारी करते हुए कई सबूत जुटाए गए हैं। बता दें कि इस दौरान पुलिस के द्वारा इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस समेत कई मोबाइल फोन जब्त किए गए हैं। मालूम हो कि इससे पहले भी छापेमारी की जा चुकी है। वहीं अब इस पर राजद सांसद मनोज झा के द्वारा अपनी प्रतिक्रिया देते हुए कहा गया है कि इसे दिल्ली पुलिस की कार्रवाई नहीं बल्कि केंद्रीय गृह मंत्रालय के इशारे पर की गई कार्रवाई कहा जाना चाहिए। केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह की ओर इशारा करते हुए मनोज झा ने कहा कि गांधी जयंती के ठीक बाद इससे ज्यादा दुर्भाग्यपूर्ण और दुर्भावनापूर्ण कार्रवाई नहीं हो सकती। जो लोग केंद्र से सवाल पूछे, भाजपा की भजन मंडली में शामिल न हो, उनके साथ इस प्रकार की कार्रवाई हो रही है। उन्होंने कहा कि आज की यह कार्रवाई इतिहास में दर्ज होगी। एक दिन पहले जाति गणना की रिपोर्ट आई है जिससे बीजेपी की जमीन खिसक गई है, इसलिए पत्रकारों के द्वारा यह कार्रवाई की गई है। जातिगत जनगणना को लेकर प्रशांत किशोर ने जेडीयू आरजेडी पर कसा तंज। जनसुराज पदयात्रा के सूत्रधार प्रशांत किशोर ने जातिगत जनगणना पर बिहार सरकार को घेरते हुए कहा कि जो लोग जातिगत जनगणना करवा लिए इनको समाज की बेहतरी से कोई लेना देना नहीं है। जातिगत जनगणना को अंतिम दांव के रूप में खेला गया है ताकि समाज के लोगों को जातियों में बांटकर एक बार फिर किसी तरह चुनाव की नैया पार लगाया जाए। नीतीश कुमार 18 सालों से सत्ता में हैं, पर अब क्यों जातिगत जनगणना करवा रहे हैं? नीतीश कुमार को 18 सालों से याद नहीं आ रहा था।
दूसरी बात, जातिगत जनगणना राज्य सरकार का विषय है ही नहीं। उन्होंने कहा कि बिहार के तेरह करोड़ लोग जनगणना के मुताबिक सबसे गरीब और पिछड़े हैं और ये जानकारी सरकार के पास है, इसे क्यों नहीं सुधारते? दलितों की जनगणना आजादी के बाद से हो रही है, उसकी दशा आप क्यों नहीं सुधार रहे? उनके लिए आपने क्या किया? मुसलमानों की जनगणना की हुई है, उनकी हालत सुधर क्यों नहीं रही? बिहार में आज दलितों के बाद मुसलमानों की हालत सबसे खराब है, पर कोई इस पर बात नहीं कर रहा। उन्होंने कहा कि बिहार की सरकार जनता को उलझा रही है कि आधे लोग लग जाए जनगणना के पक्ष में और आधे लोग लग जाए जनगणना के विपक्ष में। बीजेपी अध्यक्ष जेपी नड्डा के बिहार दौरे की तैयारी तेज। 5 अक्टूबर को बीजेपी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा बिहार की राजधानी पटना पहुंचने वाले हैं, जहां वे बिहार बीजेपी के भीष्म पितामह कहे जाने वाले दिवंगत कैलाशपति मिश्र की सौवीं जयंती के समारोह में शामिल होंगे। बता दें कि ऐसे में जेपी नड्डा के आगमन को लेकर बीजेपी की ओर से तैयारियां तेज कर दी गई है। मालूम हो कि बीजेपी पार्टी के कार्यकर्ताओं के द्वारा जेपी नड्डा का डाकबंगला चौराहा पर भव्य स्वागत किया जाएगा। वहीं कैलाशपति मिश्र के जयंती समारोह में बीजेपी की ओर से पुराने नेताओं को इकट्ठा किया जाने वाला है और इसके तहत राज्य के सभी जिलों में कार्यक्रम आयोजित करवाए जाएंगे और जनसंघ और बीजेपी से जुड़े पुराने नेताओं को सम्मानित किया जाएगा। मालूम हो कि जेपी नड्डा करीब नौ महीने के बाद बिहार के दौरे पर आ रहे हैं। अंतिम बार वे तीन जनवरी को वैशाली में आए थे। जाति गणना रिपोर्ट के जारी होने के बाद कांग्रेस ने मांगी संख्या के हिसाब से हिस्सेदारी। बिहार में बीते दिन जातिगत गणना की रिपोर्ट जारी कर दी गई है। वहीं अब रिपोर्ट जारी होने के बाद कांग्रेस के द्वारा बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार से एक बड़ी मांग की गई है। दरअसल कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अनिल शर्मा के द्वारा एक्स पर, जो कि पूर्व में ट्विटर हुआ करता था, उस पर ट्वीट कर राज्य के तीन मुख्यमंत्री बनाने की मांग की गई है। उन्होंने ट्वीट कर लिखा है कि बिहार के जातीय जनगणना के बाद जिसकी जितनी संख्या भारी उसकी उतनी हिस्सेदारी। किनारे एवं परोपकार अपने घर से ही शुरू होता है कि कहावत को चरितार्थ करने के लिए मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी को अपने मंत्रिमंडल में आज ही एक एक मुस्लिम, अति पिछड़ा एवं अनुसूचित जाति को उप मुख्यमंत्री बनाना चाहिए। बिहार जाति सर्वे के रिपोर्ट पर मायावती ने की मांग। एक तरफ जहां बीते दिन बिहार में जाति गणना की सर्वे रिपोर्ट जारी की गई है, तो वहीं दूसरी ओर अब इसको लेकर राजनीतिक गलियारों में चर्चा तेज हो गई है। बता दें कि अब इसी बीच बहुजन समाज पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष एवं पूर्व मुख्यमंत्री मायावती के द्वारा एक्स पर ट्वीट कर अपनी एक मांग रखी गई है। उन्होंने ट्वीट कर कहा है कि बिहार सरकार द्वारा कराए गए जातीय जनगणना के आंकड़े सार्वजनिक होने की खबरें आज काफी सुर्खियों में हैं तथा उस पर गहन चर्चाएं जारी हैं। कुछ पार्टियां इससे असहज जरूर है, किंतु बीएसपी के लिए ओबीसी के संवैधानिक हक के लंबे संघर्ष की यह पहली सीढ़ी है। बीएसपी को प्रसन्नता है कि देश की राजनीति उपेक्षित बहुजन समाज के पक्ष में इस कारण नया करवट ले रही है, जिसका नतीजा है कि एससी एसटी आरक्षण को निष्क्रिय व निष्प्रभावी बनाने तथा घोर ओबीसी व मंडल विरोधी जातिवादी एवं सांप्रदायिक दल भी अपने भविष्य के प्रति चिंतित नजर आने लगे हैं।
भारत ने एशियन गेम्स 2023 के सेमीफाइनल में की धांसू एंट्री। चीन के हांगझोउ में चल रहे एशियन गेम्स 2023 के सेमीफाइनल में ऋतुराज गायकवाड़ के नेतृत्व वाली भारतीय टीम ने यशस्वी जायसवाल और रवि बिश्नोई के उम्दा प्रदर्शन के बदौलत नेपाल को 23 रन से मात देते हुए धांसू तरीके से प्रवेश पा लिया है। बता दें कि टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने उतरी भारतीय टीम के द्वारा निर्धारित 20 ओवर में 202 रन बनाए गए, जिसके जवाब में नेपाल की टीम के द्वारा 20 ओवर में 9 विकेट खोते हुए एक सौ उन्नासी रन बनाए गए। मालूम हो कि भारत की ओर से यशस्वी जायसवाल के द्वारा 100 रन बनाए गए, जिनमें आठ चौके व सात छक्के शामिल थे। इसी के साथ बाएं हाथ के बल्लेबाज टी ट्वेंटी इंटरनेशनल क्रिकेट में शतक जमाने वाले सबसे युवा भारतीय बल्लेबाज बने। इसके अलावा रिंकू सिंह के द्वारा महज पंद्रह गेंदों में नाबाद सैंतीस रन बनाए गए और रवि बिश्नोई और आवेश खान ने अपने नाम तीन तीन विकेट किए। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है गोनर शर्मा, गौरव तिलकई, अनवर करीम खान, राजकिशोर महतो, गोलू यादव तिलकई, सदुल्लाह पलवी, नुन्नू गोलू कुमार, उमेश ऋषिदेव, रवि कुमार राम, भान प्रकाश मौर्य, रंजीत मिश्रा, शिवम सिंह, मोनू कुमार, रंगीला भान प्रकाश, कपिल देव शाह। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार जाति गणना बिहार के तर्ज पर पूरे देश में होना चाहिए? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हो तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।